नमस्ते जी, नमस्ते, क्या हाल चाल है आपके? सर जी बहुत ही बढ़िया हैं, आप बताइएगा। हम भी बहुत बहुत अच्छे हैं, प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। चलें, INVOICE का आपका चैप्टर है, कतई जहरीला चैप्टर है आपके जैसा, निपटा लेंगे आराम से, कम समय में ज्यादा बातें कर लेंगे। इंटर और फाइनल दोनों के लिए कॉमन है ये, वही चार सेक्शन इधर हैं, वही चार सेक्शन उधर हैं। कमाल की बात है भाई साहब। सेक्शन 31 के अंदर बताते हैं कौन कब कैसे INVOICE इश्यू करेगा। 32 में ये बोलते हैं कि सिर्फ शादीशुदा आदमी ही INVOICE इश्यू कर सकता है, शादीशुदा रजिस्टर्ड पर्सन। 33 बोलता है कि जो भी आप चार्ज करोगे INVOICE में 5%, 12%, 18% एज पर लॉ करके चलोगे, जो लॉ में प्रिस्क्राइब कर रखा है, और जहां जरूरत पड़ेगी डंके की चोट पर आप उसे दिखाओगे, यस मैंने ये चार्ज किया है। 34 के अंदर बात करता है डेबिट नोट और क्रेडिट नोट, जो कि अंग हैं, पार्ट हैं आपके INVOICE का, राइट? Yes sir. अब यहां पर आगे आपके ये सारा सेक्शन का मैंने नाम ले दिया है और इसकी, अ, 31, 34 को आगे एलैबोरेट करने जा रहे हैं। 32 और 33 छोटे-छोटे लिखा है। A person who is not a registered taxable person, तो उसे कोई अधिकार नहीं है कि वो यहाँ पर INVOICE इश्यू करके टैक्स कलेक्ट कर ले, और बाकी इंडिकेट करोगे आप जो भी है जैसे भी है उसकी बात यहाँ पे कर दी जाती है। INVOICE कौन इश्यू करके चलेगा, तो यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि हमें एक रजिस्टर्ड पर्सन को देखना होता है। और मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं, फटाफट जवाब दीजिएगा। एक रजिस्टर्ड पर्सन है और वो टैक्सेबल सप्लाई कर रहा है, क्या इश्यू करेगा? सर INVOICE इश्यू करेगा, जिसमें कि उसे जो उसके ऊपर टैक्स बनता है उसे अपने कस्टमर से रिकवर करने का राइट भी होता है। ग्रेट। रजिस्टर्ड पर्सन है और रजिस्टर्ड पर्सन इस बार अपना यहां पर आकर वो, अ, एग्जेम्प्टेड सप्लाईज अपनी कर रहा है, क्या इश्यू करेगा? Sir in such case he has no right to recover GST from the customer, तो फिर यहां पर वो बिल ऑफ सप्लाई अपना इश्यू करके चलेगा। तीसरी बात करते हैं कि एक रजिस्टर्ड पर्सन है पर वो कॉम्पोजिशन स्कीम को लेकर बैठा हुआ है, तो ऐसे में उसे अपने कस्टमर से जीएसटी कलेक्ट करने का राइट नहीं है, तो वो यहां पर बिल ऑफ सप्लाई इश्यू करके चलेगा। वही बात आपकी बताई जा रही है कि INVOICE कब इश्यू किया जाएगा और बिल ऑफ सप्लाई की हम बात कब करके चलेंगे। एक नोट यहां पर दिया हुआ है, कहते हैं कि अगर आपका जो बिल अमाउंट है वो 200 से कम है, छोटा है, बी टू सी सप्लाई है, मतलब कि सामने वाले रेसिपिएंट को आईटीसी का कोई चक्कर नहीं है, और जो रेसिपिएंट आदमी है वो जिद नहीं कर रहा है कि मुझे इनवॉइस चाहिए ही चाहिए, तो ऐसे केस में आपको बिल ऑफ सप्लाई या इनवॉइस इश्यू करने की जरूरत नहीं है। तीन कंडीशन, दो सौ रुपये से कम की वैल्यू का रहा हो, बी टू सी हो और रेसिपिएंट जिद ना कर रहा हो इनवॉइस लेने के लिए, तो आपको ये इनवॉइस या बिल ऑफ सप्लाई इश्यू करने की जरूरत नहीं है। हाँ, अपने रिकॉर्ड मेंटेनेंस के लिए at the end of the day पूरे दिन भर में इस तरह के जितने भी चिल्लर चिल्लर केस हुए हैं उन सब के लिए आप एक कंसोलिडेट डॉक्यूमेंट यानी इनवॉइस काट के अपने पास में रख लीजिएगा, ताकि कल को ऑडिटर जब आए तो उसको जवाब दिया जा सके कि वो जो छोटे-छोटे बिल नहीं कटे तो वो क्यों नहीं कटे, और उनका सारा मिलान करने के लिए वो बड़ा बिल आपके पास में होना चाहिए। रिसीट वाउचर की बात करते हैं कि जब मेरे पास एडवांस आ जाता है और मैंने यहां पर इनवॉइस रेज कर दिया है तो रिसीट वाउचर उसमें नहीं आएगा, उसका रोल यहां पर नहीं आएगा। वो कैसे करके देखिए, जैसे एक होता है वर्ड रोका और एक वर्ड आता है यहां पर शादी। शादी मतलब इनवॉइस का इशू करना और रोका मतलब रिसीट वाउचर। अगर इनवॉइस अभी इशू नहीं करना चाहते हो तो रिसीट वाउचर काम करेगा, हम्म? और अगर इनवॉइस इशू कर दिया फिर रिसीट वाउचर की जरूरत नहीं होती है वैसे करके। और अगर हमें कभी पैसा वापस करना पड़ जाता, रिफंड करना पड़ जाता, तो वहां पर हम रिफंड वाउचर इशू करना होता है। जो कंप्यूटर जनरेटेड इनवॉइसेस होते हैं उन पर सिग्नेचर की जरूरत नहीं होती, ऐसा बताया गया है इस नोट के अंदर। ठीक, तो इनवॉइस कौन इशू करेगा उसके बारे में चर्चा हुई, इनवॉइस कब इशू किया जाएगा, तो यहां पर आकर बात लड़का और लड़की में बट जाती है, I mean to से गुड्स और सर्विस के हिसाब से बढ़ जाती है। अगर हम गुड्स की बात करते हैं तो वहां पर आकर नॉर्मली अगर गुड्स मूवमेंट में आ रहा है तो वैसे में जब रिमूवल होता है वो होती है last date, that is the last time to issue the invoice, क्योंकि रास्ते में गाड़ी चेक होनी है, तो अगर इनवॉइस गाड़ी के साथ नहीं मिला तो बड़ी समस्या में फंस जाओगे। तो अगर गुड्स का मूवमेंट हो रहा है, रिमूवल हो रहा है, तो रिमूवल के वक्त ही हमें इनवॉइस देना जरूरी हो जाता है। दूसरा, अगर गुड्स का मूवमेंट नहीं हो रहा है, सपोज करो कोई सेल एंड लीज बैक का मसला था या कोई अदरवाइज कई सारे सिचुएशंस ऐसी बन जाती हैं जहां सप्लाई तो होती है लेकिन गुड्स का मूवमेंट नहीं होता है, तो ऐसे केस के अंदर हम क्या करेंगे, as and when you have hand over the goods, जैसे उसकी डिलीवरी दी जा रही होती है उसी वक्त हमें इनवॉइस भी इशू कर देना होता है, राइट। या कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स की अगर बात की जाए तो ये होता क्या है वैसे, जहां पर कंटिन्यूअसली या रिकरेंट बेसिस पर सप्लाई की जा रही हो, जहां पर पीरियोडिकली पेमेंट्स की बात भी आ रही हो, जहां पर पीरियोडिकली इनवॉइसिंग वगैरह की जा रही होती है, उसे कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स के नाम से हम जानकर चलते हैं। ठीक, इसमें आगे बोलते हैं कि भाई ऐसे में एक पीरियोडिकली हिसाब बनाकर दिया जाता है, जो मंथली हो सकता है, पंद्रह दिन पे हो सकता है, बीस दिन पे हो सकता है, दो महीने पे हो सकता है, स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स बना के दिया जाता है। तो जब ये बना के दिया जा रहा है उसी वक्त इनवॉइस रेज करना जरूरी हो जाता है। हाउएवर अगर इन बिटवीन कुछ ऑन अकाउंट पेमेंट कर दी जाती है तो जब पेमेंट करी गई है वहीं पर आपको इनवॉइस भी रेज करना जरूरी हो जाता है। दूसरी बात ये बोलते हैं यहाँ पे आके कि भैया जी अगर ऐसा है like sale on approval basis का कोई मैटर फंस जाता है तो आप क्या करके चलोगे। तो जब आपका गुड्स अप्रूवल बेसिस पे जा रहा है तो एट that time वहां सेल नहीं हुई है, और अगर सेल नहीं हुई है तो ऐसे में आके मालिक <clears throat> यहां पर कोई इनवॉइस की बात भी नहीं करके चलेंगे। तो मैं ये कह रहा था कि जब आपका ये यहां से रिमूवल हो रहा है तो उस समय तो ये सप्लाई आपकी नहीं बनती, तो इनवॉइस भी यहाँ पर इशू नहीं किया जाएगा। लेकिन जैसे ही सामने वाली पार्टी से अप्रूव कर देती है, दिल से लगा देती है कि यस मैंने एक्सेप्ट कर लिया है, तो उस समय ये अप्रूव हो गया है, उसी वक्त इनवॉइसिंग की रिक्वायरमेंट आ जाती है। लेकिन अगर ऐसा होता है कि सामने वाली पार्टी उसे अप्रूव कर ही नहीं रही है, ना मना कर रही ना हाँ कर रही है, ना वो इनकार करती है ना वो इकरार करती है, मगर हमको पता है वो हम ही से प्यार करती है। इसी गाने को यहाँ लगा दिया कि भाई साहब छः महीने, सिक्स मंथ तक चेक करेंगे कि आप हाँ कर रहे हैं या ना कर रहे हैं। अगर हाँ या ना कुछ नहीं कहा तो इसे डीम्ड हाँ मान लिया जाएगा। कैसे कि ना वो इनकार करती है ना वो इकरार करती है, मगर हमको पता है कि आंसर पॉजिटिव है कि वो हम से प्यार करती है, तो deemed to be approved consider करते हुए तो जहां पर छह महीने कंप्लीट हो रहे होंगे उसी डेट को डीम्ड टू बी, अगले दिन नहीं उसी मैच्योरिटी डेट को ही डीम्ड टू बी अप्रूव्ड करेंगे, वहीं पर इनवॉइसिंग इश्यू की लास्ट डेट अपनी रखवा दी जाएगी, वैसे करके बोल दिया जाता है। ठीक, तो ये तो रही बात गुड्स की। जहां तक सवाल है सर्विसेज का, तो नॉर्मली सर्विस के केस में चूंकि सर्विस दिखती नहीं है, फिजिकल एग्जिस्टेंस उसका होता है नहीं, तो सप्लाई के थर्टी डेज, थर्टी डेज या forty five days as the case में भी फोर्टी फाइव डेज आते हैं इंश्योरेंस और बैंकिंग वाले सेक्टर में। तो ये समय बीतने पर ये जहां पर ये इतने दिन के अंदर अंदर इनवॉइस इशू हो जाना चाहिए। लेकिन अगर कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस है, वो सर्विस जो रिकरेंट या कंटिन्यूअस बेसिस पर दी जा रही होती है, जिसमें पीरियोडिक पेमेंट शेड्यूलिंग होती है और जिसमें जिसकी लाइफ तीन महीने से ज़्यादा की होती है, ऐसी सप्लाई को कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस के नाम से जाना जाता है। ठीक, तो इसमें बिलिंग कैसे करी जाएगी? तो बोलते कि अगर बड़ी सी सर्विस है तो उसको टुकड़े टुकड़े करो, उसमें ये देखो एग्रीमेंट के मुताबिक कहाँ कहाँ पर पैसा ड्यू हो रहा है, जहां जितना पैसा ड्यू हो रहा है वहीं वहीं पर आपको उतने अमाउंट का इनवॉइस रेज करना जरूरी हो जाएगा। राइट, यस सर।
अब उसके बाद अगर मान लीजिए ऐसा कोई आपका एग्रीमेंट नहीं दिख रहा है और अमाउंट ड्यू जैसी चीज़ें वहाँ पर दिखाई नहीं दे रही हैं, तो फिर वैसे में क्या करोगे, बात वहीं की वहीं आ जाएगी। तो ऐसे में हम देखेंगे यार आपने कहीं एक्चुअल में पेमेंट तो करी होंगी, हो सकता है यहाँ करी हो, यहाँ करी हो, यहाँ करी, तीन जगह पेमेंट करी हो, तो जहाँ जहाँ जितनी जितनी पेमेंट कर रखी है वहाँ वहाँ पर उतने उतने का ये INVOICE रेज करना होगा, that will be the last date. या फिर मान लीजिए अगर कोई एग्रीमेंट है उसमें ड्यू डेट तो नहीं, लेकिन माइलस्टोन सेट कर रखे हैं कि भाई यहाँ पर इतना ये, इतना ये, इतना ये, इतना ये, कि मैं आपको इस हिसाब से माइलस्टोन सेट कर रखे कि यहाँ यहाँ पर पैसा ऐसे ड्यू करके चलेंगे, तो जहाँ पर जो माइलस्टोन आ रहा होगा वहाँ पर उतने अमाउंट का INVOICE हमें देना होगा। बेसिकली देखा जाए तो पहला और तीसरा पॉइंट लगभग एक ही जैसा, शब्दों का फर्क है। कुल मिलाकर तीनों पॉइंट की समरी निकालूं तो जहां जहां पर पैसा ड्यू हो रहा है, पेमेंट ड्यू हो रहा है, वहां वहां पकड़ेंगे, और अगर ड्यू नहीं दे रखा है तो जहां जहां पैसा एक्चुअल में दिया गया है वहां वहां पर ये अपना रखा जाएगा, उसी को हमें उसी वक्त हमें इनवॉइसिंग की बात करनी होगी। अगला पॉइंट आता है इसमें कि अगर मान लीजिए सर्विस बीच में रोक दी जाती है सडनली, तो वैसे में जहां तक सीजन सेशन तक जितना काम हो गया है उतने तक का INVOICE आपको उसी पॉइंट पर देना होता है। Yes sir. And invoice cum bill of supply का एक बात लिखी हुई है सर, कोई बात नहीं। अगर मान लीजिए एक व्यक्ति रजिस्टर्ड पर्सन है, वो टैक्सेबल और एग्जेम्प्टेड दोनों तरह की सप्लाई इकट्ठी कर रहा है एक ही पर्सन को, तो एक सिंगल डॉक्यूमेंट दे सकता है जिसमें टैक्सेबल सप्लाईज भी होंगी, एग्जेम्प्टेड सप्लाईज भी होंगी। टैक्सेबल पे जीएसटी चार्ज करेगा, एग्जेम्प्टेड पे नहीं करके चलेगा, एंड अकॉर्डिंगली फिर उसमें लाइक <clears throat> वो उसी डॉक्यूमेंट को invoice cum bill of supply का नाम दे दिया जाएगा। INVOICE कैसे इशू किया जाता है? अगर हम गुड्स की बात आपसे करके चलते हैं तो ऐसे में क्या करना होगा कि तीन INVOICE की कॉपी आपकी बनाई जाती हैं। पहली कॉपी रेसिपिएंट के हाथ की होती है, दूसरी कॉपी ट्रांसपोर्टर को होगी और बची कुची अपने सप्लायर के रिकॉर्ड में रखी जाती है। अगर हम सर्विस सेक्टर की आपसे बात कर रहे हैं तो ऐसे में चूंकि ट्रांसपोर्टेशन बीच में नहीं होगा तो एक कॉपी रेसिपिएंट के लिए होगी, दूसरी कॉपी सप्लायर के लिए रखवा दी जाती है। ओके सर जी। Revised invoice the most important concept है आपके लिए। इसमें क्या बोलता है, कह रहा कि देखो अगर आपका जो सप्लायर आदमी है वो नया आदमी है, नया मतलब मान लीजिए उसका 10-20 लाख यहां पर आकर पूरा होता है, ये इसे क्रॉस कर जाता है इधर पॉइंट पर आकर, तो हम जानते हैं इस बंदे के पास में 30 दिन का समय होता है रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए, अप्लाई फॉर करने के लिए। उसके बाद फिर इसका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट भी यहां कहीं जाकर आता है।
तो इन बिटवीन इस बंदे ने जो भी सप्लाईज करी होंगी, क्या उन पर जीएसटी आएगा? यस, बिल्कुल आएगा। क्यों? क्योंकि आपकी जो आरसी होती है ना, भले ही मिलती यहां पर है, लेकिन इसे बैक डेट यानी कि यहीं से इफेक्टिव मान लिया जाता है। तो you are required to pay GST for this period. लेकिन इस पीरियड में जो भी आपने सेल करी होंगी, और मान लीजिए बी टू बी वाली सेल थी, तो क्या सामने वाले को आईटीसी वगैरह मिल पाया होगा? The answer is no, because invoice में आपका रजिस्ट्रेशन नंबर था ही नहीं, उस समय तक आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर था ही नहीं, तो ऐसे में इनको आईटीसी की दिक्कत पड़ेगी। तो इन बिटवीन जो भी आपने सेल करी है उनके लिए आपको रिवाइज्ड INVOICE देना होगा। आप रिवाइज्ड INVOICE यहां से देंगे एक महीने के भीतर भीतर, वन मंथ के अंदर अंदर। अब आप यहां पर ये रिवाइज्ड INVOICE अपना इशू करके चलेंगे, प्रेम से बोलेंगे Radhe Radhe, right baby, yes sir, और कोनो दिक्कत वाली बात नहीं है। That's great, okay sir, बहुत ही अच्छी बात है। तो रजिस्टर्ड टैक्सेबल पर्सन में within one month from the date of issuance of RC issue करेंगे revised invoice against invoice already issued during the period. कहां से? From the effective date of registration, यानी कि ये जो डेट अपनी आ रही होती है, जो रजिस्ट्रेशन जहां सर्टिफिकेट मिला है वहां से लेकर till the date of issuance of RC, sorry यहां से इफेक्टिव था ना रजिस्ट्रेशन आपका, यहां से यहां से लेकर यहां तक का जो पीरियड है इसके लिए ये इसे यहां से रख के चलेंगे। इतने पीरियड का INVOICE एक महीने के अंदर अंदर इशू करके चलेंगे। आगे है डेबिट नोट और क्रेडिट नोट की बात करते हैं। जो डेबिट नोट है वो सप्लीमेंट्री INVOICE की तरह होता है। हमने पहले ही बताया है कि डेबिट नोट और क्रेडिट नोट जो होते हैं ये INVOICE का अंग होते हैं, इसी का पार्ट होते हैं। ये मैंने यहां पर एक मेन INVOICE अपना इशू कर दिया है, राइट। INVOICE कौन इशू करता है? सर इसे सप्लायर इशू करता है। इशू होने के बाद फिर इसे G S T R one में डाला जाता है। G S T R one में डालकर ही फिर ये टू बी में पहुंचता है और टू बी में पहुंचकर फिर ये रेसिपिएंट को उसका आईटीसी दिलवाता है और वहां पर ये काम करता है। ठीक है जी। अब मैं बात करता हूं कि मान लीजिए अगर आपका ये जो INVOICE है, अगर ये कम वैल्यू का इशू कर दिया गया है, इसकी वैल्यू को हमने बढ़ाना है, तो बढ़ाने के लिए हमें एक डेबिट नोट इशू करना होता है। बढ़ाने के लिए डेबिट नोट इशू करना होगा, इसी के अंग हैं। और जिस तरीके से INVOICE बिहेव करता है वैसे ही ये भी अपना बिहेव ही करके चलेगा। ठीक है जी। तो डेबिट नोट कौन इशू करेगा, चेक कर लीजिए। सब जब इसी का अंग है तो इसी की तरह बिहेव करेगा, है ना। हाँ, अगर चूहे का बच्चा है तो बिल्ली खो देगा। सप्लायर, फिर ये जो डेबिट नोट है सप्लायर ने इशू कर दिया, रेसिपिएंट इशू करता है तो हमारे जीएसटी पॉइंट ऑफ व्यू के लिए कोई मायने नहीं रखता है। इसके बाद फिर उसे आर वन में शो किया जाएगा। आर वन में होते हुए टू बी के माध्यम से वो रेसिपिएंट को उतने अमाउंट का आईटीसी दिलवा देगा जितना कि उसके अंदर जीएसटी अमाउंट लिखा हुआ है। इसके अपोजिट बात करते हैं कि मान लीजिए जैसे कि हमने जो INVOICE इशू किया था वो ज़्यादा वैल्यू का इशू हो गया है, उसकी वैल्यू को हमने इन फ्यूचर कम करना है, तो कम करने के लिए एक नेगेटिव एलिमेंट का काम किया जाएगा।
इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन नहीं होते, ऐसे ही यहाँ पर एक नेगेटिव एलिमेंट का इलेक्ट्रॉन का इस्तेमाल किया जाएगा। इलेक्ट्रॉन को बोलते हैं यहाँ पर क्रेडिट नोट के नाम से जाना जाता है। तो जैसे ये इसी का अंग है तो ऑब्वियस सी बात है इनवॉइस जब सप्लायर इशू करता है तो क्रेडिट नोट को भी सप्लायर ही इशू करेगा। अगर रेसिपिएंट ने किसी वजह से इशू कर दिया है तो हमारे किसी भी काम का नहीं है, जीएसटी पॉइंट ऑफ व्यू के लिए इसकी कोई अहमियत नहीं है। फिर यहां से क्रेडिट नोट आर वन में पहुंचेगा और आर वन में पहुंचकर इस बार ये सप्लायर की लायबिलिटी को बढ़ाएगा नहीं, रेदर घटाएगा। फिर ये टू बी के माध्यम से पहुंचेगा, रेसिपिएंट के आईटीसी को ये बढ़ाएगा नहीं, रेदर घटाएगा। इसमें नेगेटिविटी का एस्पेक्ट होता है, इनवॉइस की वैल्यू को घटाता है, सप्लायर की लायबिलिटी को घटाता है, रेसिपिएंट के आईटीसी को घटाता है। जबकि जो डेबिट नोट होता है वो इनवॉइस की वैल्यू को बढ़ाता है, सप्लायर की लायबिलिटी को बढ़ाता है, रेसिपिएंट की जो आईटीसी है उसको भी ये बढ़ाकर चलता है। तो इसमें इस प्रकार के एलिमेंट मौजूद होते हैं। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे, ठीक राधे। हाँ सर जी, डेबिट नोट को इश्यू करने की कोई लास्ट डेट नहीं होती है, जबकि क्रेडिट नोट को इश्यू करने की लास्ट डेट होती है अगले फाइनेंशियल ईयर में थर्टीएथ नवंबर की जो डेट आ रही है वो डेट, और आपके रेलिवेंट फाइनेंशियल ईयर की जो एनुअल रिटर्न की डेट है। फॉर एग्जांपल जैसे मान लीजिए मैं बात करता हूं आपसे बाईस तेईस की बात करके चलता हूं, तो बाईस तेईस के लिए डेट क्या पड़ेगी, नवंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री और इसकी इकतीस दिसंबर two thousand twenty three, whichever is earlier. तो जो भी दोनों में पहले आ रही होगी एनुअल रिटर्न की डेट और thirty November whichever is earlier, that will be the last date. Sir अगर तेईस चौबीस का क्या होगा? अरे ले इसमें कोई बात है, तेईस चौबीस का हो जाएगा अपना नवंबर ट्वेंटी फोर ये आ जाएगा, और thirty first of December two thousand twenty four whichever is earlier, वैसी वाली बात यहाँ पर बोल दी जाती है। ठीक सर जी, कोई बात नहीं है। तो <clears throat> ये रहा thirtieth November of next financial year और द एनुअल रिटर्न फाइलिंग की डेट which ever is earlier, तो वो यहाँ पर होगा। अगर आपने बाय this date अपने क्रेडिट नोट को अपडेट नहीं किया है तो फिर आप अपनी लायबिलिटी को एडजस्ट नहीं कर सकते हैं, ऐसा बोला गया है। बैंकिंग कंपनी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के बारे में वही बता रहे हैं कि भाई इनको कुछ रिलैक्सेशंस मिले हुए होते हैं। एक तो जहां नॉर्मल टाइम लिमिट थर्टी डेज का होता है, इनको समय दे दिया जाता है फोर्टी फाइव डेज का। दूसरी बात ये, इनको सीरियल नंबर से रिलैक्सेशन दे दिया जाता है क्योंकि इनका सिस्टम थोड़ा सा डिफरेंट होता है। यहाँ पर रेसिपिएंट का जो एड्रेस है वो लिखना जरूरी नहीं होता, उससे भी इनको निजात दे दी जाती है। गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी के अंदर एक छोटी सी बात कहता है और वो ये बोलता है आकर कि भाई आपको ना इसमें जो बिल्टी होती है, जो कंसाइनमेंट नोट होता है, उसका रेफरेंस भी आपको बिल के अंदर पकड़ना होगा ताकि हम इसे क्रॉस चेक कर सकें। पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज और सिनेमा हॉल के केस में आपको अलग से फॉर्मल इनवॉइस इश्यू करने की जरूरत नहीं है। आपका जो टिकट होता है उसी टिकट को हम इनवॉइस की तरह यहां पर ट्रीट करके चलेंगे, उसको इनवॉइस मान लिया जाएगा, ऐसे होता है।
आगे बात करते हैं ई इनवॉइसिंग की। इनवॉइसिंग का जैसे जिक्र होता है, सबसे पहली बात दिमाग में ये आती है कि जिनका कारोबार साल का 5 करोड़ से ऊपर जा रहा है उनको ई इनवॉइस रिक्वायरमेंट के अंदर आना ही होगा। लेकिन ध्यान दीजिए, जो ई इनवॉइसमेंट की रिक्वायरमेंट है वो बी टू बी ट्रांजैक्शन में ही आपकी, अ, अ, एप्लीकेबल होती है, वो बी टू सी ट्रांजैक्शन में एप्लीकेबल नहीं होती। इसके अलावा कई सारे ऐसे सेक्टर उन्होंने बना रखे हैं जहां पर कि ये ई इनवॉइस की रिक्वायरमेंट की आवश्यकता हमें नहीं है। ई इनवॉइस का जो कंसेप्ट लेकर आए हैं वो लेकर आए हैं साहब इसलिए ताकि हम चीज़ों को कंट्रोल कर सके, थोड़ा सा मतलब लाइक ज़्यादा हमें कंट्रोल हासिल होगा तो इवेजन टैक्स का यहाँ पर रुकेगा, इसलिए तो बी टू सी पे ये एप्लीकेबल नहीं होता है। दूसरा और किस पर एप्लीकेबल नहीं होता? एप्लीकेबल नहीं होता big PCO of government SEZ, big PCO of government SEZ पर ये लागू नहीं होता है। कैसे भला? G B for sir, B for Bombay, अबे B for banking company, I for insurance company. ऐसा क्यों? देखिए बैंकिंग कंपनी और इंश्योरेंस कंपनी वो हैं जो 30 दिन में भी इनवॉइस नहीं दे पा रही थी और आप उनसे तुरंत इनवॉइसिंग की बात कर रहे हो। इनवॉइसिंग क्या है? ट्रांजैक्शन के वक्त ही इनवॉइस की तुरंत बात करता है वो। तो ये वो, वो थे जो 30 दिन में ना दे पा रहे थे, 45 डेज का टाइम था, आप इनसे तुरंत की बात कर रहे हो। बरसात से बचने की हैसियत में गोलीबारी की बात करते हैं आप। ये रहा late Latif goods transport agency, इसको भी ई इनवॉइस की रिक्वायरमेंट से गुजरने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि बिल्टी बिल्टी का चक्कर बहुत सारा पड़ता है। आगे है पीसीओ, पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन और cinema hall. Hmm, passenger transportation cinema hall, ये इन पे नॉर्मल इनवॉइस तो इश्यू होना रहा, इनके टिकट को ही इनवॉइस मानना पड़ रहा था। आप इनसे बात कर रहे हो इनवॉइसिंग की, हटो। ये आईडा ओइडार वाले ऑनलाइन इंफॉर्मेशन डेटाबेस एक्सेस और रिट्रीवल सर्विसेज जो इंडिया के बाहर से आया था इंडिया में, जो बच्चा ऑनलाइन गेम वगैरह खेलता है उसके लिए, और यहां पर आकर वो, अ, टैक्स भरना होता है, तो ऐसे बंदे को भी ई इनवॉइसिंग की कोई आवश्यकता नहीं होगी। वैसे करके ऑफ गवर्नमेंट एसईजेड, जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट हैं जैसे कि पोस्ट ऑफिस हो गया, इसको भी ई इनवॉइसिंग की जरूरत नहीं है, और स्पेशल इकोनॉमिक जोन को भी ई इनवॉइसिंग की जरूरत नहीं है। सर गवर्नमेंट क्यों नहीं? अरे ये कौन सा खुद पोस्ट ऑफिस के टैक्स इवेजन में इन्वॉल्व होगा? नहीं। क्या एसईजेड, ये तो टैक्स हेवन होते हैं, क्या इनको इवेजन, अरे इवेजन छोड़ो, ये तो टैक्स ही लगता है इनके ऊपर, तो सरकार ने मना कर रखा है। पहले ये लिमिट 10 करोड़ हुआ करती थी, बट लेटेस्ट ये लिमिट आपकी 5 करोड़ इधर आकर दे दी गई है। तो किन किन के ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा उनके नाम यहां पर आपके ये लिख दिए हैं, तो वैसे करके है। और बी टू बी पर इसकी एप्लीकेबिलिटी आती है, एक्सपोर्ट ट्रांजैक्शंस पर इसकी एप्लीकेबिलिटी आ जाती है। अब यहां पर कुछ बातें और भी पूछी जाती हैं। देखिए जैसे बैंकिंग कंपनी है, तो ई इनवॉइसिंग की रिक्वायरमेंट से बैंकिंग कंपनी मुक्त है, ये एग्जेम्प्ट है, या इसकी कोई सर्विस मुक्त है। जैसे मान लीजिए बैंक क्या है, बैंक अपनी कुछ एक बैंकिंग सर्विस भी दे के चलते हैं और कभी-कभी इन्हें कुछ ना चाहते हुए उल्टे-पुल्टे काम भी करने पड़ जाते हैं, कुछ नॉन बैंकिंग एक्टिविटीज भी करनी पड़ती है। जैसे मान लीजिए कंप्यूटर आउटडेटेड हो गए और इन्हें वो आउटडेटेड कंप्यूटर बेचने पड़ जाते हैं। अब ये क्या करेंगे, तो ये तो एक्टिविटी बैंकिंग नहीं है। तो अगर हम एक्टिविटी को आके एग्जेम्प्ट करते हैं तो वैसे में ठीक है, ये तो ई इनवॉइस की रिक्वायरमेंट में नहीं आएगा क्योंकि बैंकिंग एक्टिविटी है, और ये आ जाएगा। क्या ऐसा ही होगा? जी नहीं। हम क्या बोल रहे हैं, ई इनवॉइस से पूरा का पूरा बैंक ही एग्जेम्प्ट है। अब वो जो मर्जी एक्टिविटी कर ले, सारी की सारी ई इनवॉइसिंग से एग्जेम्प्ट है, क्योंकि किसी भले व्यक्ति ने कहा है कि आप अच्छे अच्छे कर्म मत करो बल्कि अच्छे बनो। आप अगर अच्छे बन जाओगे तो फिर जो करोगे सब अच्छा ही होगा। जय जय श्री राधे। तो पूरा का पूरा बैंक ही एग्जेम्प्टेड है, अब एक्टिविटी जो मर्जी कर ले। एक लेटेस्ट यहां पर बात आपके सामने रखी गई है, और वो क्या बात रखी गई है, भगवान झूठ ना बुलाए हैं मालिक बताएं। हाँ हम आपको, हाँ सर बताइए। <coughs> आ, हम्म बात दरअसल ये रखी गई है, भगवान झूठ ना बुलाए बिल्कुल भी। आ, ये रही। वो ये कह रहा है कि जैसे देखिए आपका सामने ये है कोई, सपोज कीजिए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है और इसका टीडीएस रजिस्ट्रेशन है, टीडीएस वाला। इसके पास as a tax payer registration तो है ही नहीं, सिर्फ टीडीएस डिडक्टर के रूप में रजिस्ट्रेशन है। अब आप यहां से इसे सप्लाई कर रहे हो, सप्लाई को बी टू बी मानेंगे या बी टू सी मानेंगे? अगर बोलते हो बी टू बी फिर तो इसको ई इनवॉइस देने की जरूरत पड़ेगी। अगर मानते हो बी टू सी सप्लाई तो फिर यहां ई इनवॉइस आपका नहीं बनाया जाएगा। तो वो व्यक्ति जिसके पास सिर्फ टीडीएस डिडक्टर का रजिस्ट्रेशन है, क्या वो रजिस्टर्ड पर्सन है या नहीं है? देखिए रजिस्टर्ड पर्सन की डेफिनेशन हम लोगों ने देख रखी है, वहां पर लिखा हुआ है वो व्यक्ति जिसका कि रजिस्ट्रेशन है वो व्यक्ति रजिस्टर्ड पर्सन कहा जाएगा। सिर्फ एक को मुक्ति दी गई है, वो है यूआईएन होल्डर वाले, यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर वाले जो हैं उनको रजिस्टर्ड पर्सन नहीं बोलते। अब रजिस्ट्रेशन चाहे आपके पास में एज ए टैक्स पेयर का हो, चाहे registration as a TCS collector हो, टीडीएस डिडक्टर हो, भैया हो तो रजिस्टर्ड ही ना, तो इसको रजिस्टर्ड ही यहां पर बोला जाएगा। सप्लाई को बी टू बी बोला जाएगा और इनकम टैक्स के जो सप्लाई कर रहे हो उस पर भी ई इनवॉइस बनाया जाएगा। This is important for your exams. ठीक है जी।
उसके बाद में पूरा मैकेनिज्म मैंने यहाँ पर बताया है कि कैसे ये वर्क करके चलता है कि पहले ई इनवॉइस अपना तैयार किया जाएगा, I N V zero one करके फॉर्म होता है, उसे भरेंगे आप सिस्टम पे एंड उसके बाद सॉफ्टवेयर आते हैं, पर कुछ भरने की ज़रूरत नहीं है, जैसे जोहो बुक्स वगैरह है, कई सारे सॉफ्टवेयर होते हैं जो कि इसमें आपकी फटाफट से मदद कर देते हैं, आपको कुछ भी अलग से करने की जरूरत नहीं पड़ती, बस थोड़ा ऑब्जर्व करने की ज़रूरत होती है और कुछ नहीं करना होता है। ठीक, तो यहाँ पे आके वो अपना अपलोड कर देते हैं ई इनवॉइसिंग के पोर्टल पे जाके एंड वहां से फिर आपको वापस मिलता है एक पीडीएफ, उसके अंदर आपको देखने को मिलेगा क्यूआर कोड उसमें लगा हुआ होगा, जिसके अंदर रेलिवेंट इंफॉर्मेशंस आ रही होंगी एंड उसमें बाकी सारी डिटेल्स वहां पर अवेलेबल होगी और जो डेटा है वो कैप्चर कर लेता है ई इनवॉइसिंग का पोर्टल, और जो डेटा ई इनवॉइसिंग पोर्टल ने कैप्चर कर लिया है वहां से वो डेटा को शूट करता है आपके जीएसटी के मेन पोर्टल पर, और साथ में अगर गुड्स की बात कर रहे हो तो ई वे बिल पोर्टल पर भेज दिया जाता है। ई वे बिल पोर्टल पर जो आपने डेटा भेजा है वहां से आपका ई इनवॉइस ऑटोमेटिकली तैयार हो जाएगा और जो जीएसटी के मेन पोर्टल पर डेटा भेजा था वहां से वो डेटा सप्लायर की लायबिलिटी में रिफ्लेक्शन देना शुरू कर देता है और जो रेसिपिएंट है उसके आईटीसी में रिफ्लेक्शन देना शुरू कर देता है। यानी कि हाथ के हाथ सारे के ट्रांजैक्शंस अपनी ऑटोमेटिक तरीके से आगे मूव ऑन हो जाती हैं। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। वही सारी बात आपकी यहाँ पे लिखी हुई है वैसे करके। आगे बात करते हैं कि डायनामिक क्यूआर कोड की। Even that is dynamic QR code तो एक बहाना है। दरअसल गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव ये था कि जो बड़े-बड़े जो आपके दरअसल रिटेल सेल करते हैं, जो रिटेल सेल करते हैं और बिजनेस जिनके बड़े-बड़े हैं, जैसे बिग बाजार वगैरह हो गया, ये सब हो गया, एफएमसीजी जो गुड्स के अंदर सेल करते हैं अपने, तो बिग बाजार वगैरह हो गया, बी टू सी इनकी सप्लाई होती है। तो उनको बोला गया है कि भाई आप क्या करके चलोगे कि आपकी जो भी इनवॉइसेस हैं, जो भी इनवॉइसेस हैं और आपकी जो पेमेंट्स हैं ना भाई, आप इनको लिंक करके रखोगे, बात खत्म, ऐसे के तैसे में जान दो, बस ये बोला गया है। अगर आपका कारोबार 500 करोड़ से ऊपर का है, बी टू सी सप्लाई आप कर रहे हो, तो वैसे में आपको पेमेंट और इनवॉइस को लिंक करके रखना है। कैसे लिंक करना है? लिंक करने के अलग-अलग तरीके होते हैं। मान लीजिए अगर आप क्यूआर कोड से पेमेंट ले रहे हैं तो आप डायनामिक क्यूआर कोड का इस्तेमाल कीजिएगा। जब डायनामिक क्यूआर कोड तैयार करते हैं तो वहां पर क्या होगा तो सर, पता कैसे लगती है? देखिए, जो पहले से रखे हुए क्यूआर कोड होते हैं, दीवार पर चिपके हुए होते हैं, उन्हें स्कैन करते हैं, वो डायनामिक नहीं होते, वो आपके स्टैटिक क्यूआर कोड होते हैं। दूसरी बात ये कि जो आपको वो एक डिवाइस के अंदर बनाकर देता है कि भाई आपका इतना बिल बना है, उसको फीड करने के बाद जो बनाकर दे रहा है क्यूआर कोड, वो डायनामिक क्यूआर कोड होता है, जो नॉर्मली एक मिनट तक वैलिड रहता है, उसके बाद वो एक्सपायर कर जाता है। जैसे आप उस कोड को स्कैन करते हैं तो आप पाते हैं कि आपको अमाउंट अलग से नहीं डालना पड़ता है, कोड स्कैन करते ही नाम आता है वेंडर का और साथ में अमाउंट भी आता है, आपको जस्ट पे करना होता है। ठीक, वो होता है डायनामिक क्यूआर कोड। तो आपके इनवॉइस और पेमेंट दोनों आपस में लिंक हो जाते हैं वैसे करके। अगर डायनामिक क्यूआर कोड के थ्रू पेमेंट नहीं की जा रही तो आप जो मर्जी अपने यहाँ सिस्टम बनाइए, जैसे मर्जी कीजिए। कई सारे ऑप्शंस उन्होंने बता रखे कि ऐसे केस में ऐसे करना, ऐसे केस में ऐसे करके चलना, लेकिन हमें कह रहे हैं आप जो मर्जी सिस्टम बना के रखो, लेकिन हमें बस इतना होना चाहिए कि आपका वहां पर लाइक वो हर हाल में INVOICE और पेमेंट लिंकअप होने चाहिए, लेकिन कुछ सेक्टर को इससे मना ही कर रखी है। किन किन को? वही insurance company, banking company, NBFC, GTA, passenger transportation, cinema hall, OIDAR, इनको मना कर रखा है कि ठीक है आपको ये सब करने की जरूरत नहीं है, बिकॉज ये हमारे कंट्रोलिंग टूल्स हैं, कंट्रोलिंग डिवाइस हैं, तो इन पे हम बात आपसे नहीं कर सकते हैं क्योंकि कुछ समस्याएं हैं। जैसे कि वही पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन सिनेमा हॉल के अंदर INVOICE तक तो इश्यू हो ना रहा, आप इनसे डायनामिक क्यूआर कोड और ये, ये आप इनसे ये मैच कराने की बात कर रहे हैं, हैं? तो ये बात यहाँ पे लिखी गई है। सर्कुलर दिया हुआ है, हालांकि नॉट रेलिवेंट, बट इसलिए मैंने दे रखा है यहाँ पे आके, और ये रेलिवेंट एक्सट्रैक्ट डाला गया रूल नंबर 46 का, और इसके अंदर एक लाइन बड़ी जरूरी सी थी और लाइन उसके लिए थी जो अभी स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम्स का जो कंसेप्ट लॉन्च किया गया है, और उसके अंदर हम जानते हैं कि उसमें प्लेस ऑफ सप्लाई डिटरमिन करने के लिए हमारा टेन वन सी ए भी लॉन्च किया गया है कि अगर बी टू सी सप्लाई है तो उसमें भी INVOICE में अगर रेसिपिएंट बताता है कि मेरा स्टेट या मेरा एड्रेस ये वाला आ रहा है तो वो INVOICE के अंदर मेंशन करना होगा और उसी स्टेट को हम लोग प्लेस ऑफ सप्लाई मानकर चलेंगे। तो रूल नंबर 46 के अंदर वही बात बताई गई है कि in cases involving supply of online money gaming cases where taxable supply is supplied by through e commerce operator और सो एंड सो, तो रेसिपिएंट हु इज अनरजिस्टर्ड यानी कि बी टू सी सप्लाई है, तो ऐसे में जो आप ये INVOICE इश्यू करके चलेंगे तो वैसे में स्टेट का नाम कम से कम होना चाहिए, यानी कि रेसिपिएंट का एड्रेस या स्टेट का नाम जरूरी है। और ये जो अमेंडमेंट यहाँ पे लाई गई है, ये लाई गई है सेक्शन टेन वन सी ए को सपोर्ट करने के लिए, जो प्लेस ऑफ सप्लाई के प्रोविजन में बात करके चलता है कि जो आपने यहाँ पर बताया है इसी को प्लेस ऑफ सप्लाई मान लिया जाएगा। और प्रेम से बोलेंगे राधे राधे, तो राधे यहाँ पर आकर बात कंप्लीट हो जाती है। राधे राधे।